नेक्स्ट है सोशल बिहेवियर। ये सेम स्पीशीज़ के मेंबर के बीच में इंटरेक्शन होता है जो एक दूसरे के लिए बेनिफिशियल होता है। जो सोशल एनिमल होते हैं वो सोशल ग्रुप में रहते हैं। सोशल ग्रुप में रहने के कुछ एडवांटेज होते हैं, जैसे फर्स्ट है एंटी प्रीडेशन। जब एनिमल्स ग्रुप में रहते हैं तो कुछ एक या दो तीन मेंबर पूरे ग्रुप को गार्ड करते हैं और जब कोई प्रेडेटर का अटैक होता है तो अलार्म कॉल देते हैं, बाकी ग्रुप के मेंबर्स को अलर्ट कर देते हैं और उन पे अटैक होने के चांसेस डिक्रीज़ हो जाते हैं। जैसे जो गार्डिंग का बिहेवियर है वो हनुमान लंगूर में देखा गया है। और इसमें म्यूचुअल विजिलेंस भी होती है। कोई हैबिटेट हो, उस हैबिटेट में डिफरेंट स्पीशीज़ के एनिमल्स रहते हों तो उनको कोई प्रेडेटर आता हुआ दिखे तो वो सेम स्पीशीज़ के मेंबर के साथ साथ दूसरे स्पीशीज़ के मेंबर उस हैबिटेट में जितने भी सोशल एनिमल्स रहते हों उनको वो अलार्म कॉल देके अलर्ट कर देते हैं। और इसका एग्जांपल है म्यूचुअल विजिलेंस का बबून्स में, जेबरा में और गैजल्स में म्यूचुअल विजिलेंस देखा जाता है। ग्रुप में रहने से उनमें कोऑपरेटिव फोरेजिंग होती है। सब ग्रुप के मेंबर एक साथ मिलकर खाना ढूंढते हैं तो उनको फोरेजिंग में कोई दिक्कत नहीं होती। सेकंड, आंट बिहेवियर। जो रिलेटेड फीमेल होती हैं, जब मदर खाना ढूंढने के लिए जाती है, फोरेजिंग के लिए जाती है, तो जो रिलेटेड फीमेल होती है वो बच्चों का ध्यान रखती है और इसकी वजह से बच्चों का जो केयर है वो बेटर तरीके से हो पाता है और इसको एलो पेरेंटिंग बोलते हैं। एलो पेरेंटिंग में क्या होता है, जो बच्चों की देखभाल किसी दूसरे रिलेटिव्स के द्वारा की जाती है उसको एलो पेरेंटिंग बोलते हैं। में रहने से उनको दूसरा एडवांटेज फोरेजिंग में होता है। जब एक साथ ग्रुप में रहते हैं तो एक साथ खाना ढूंढने के लिए जाते हैं, कोऑपरेटिव फोरेजिंग होती है तो उनको खाना ढूंढने में दिक्कत नहीं होती। और दूसरा जो यंग वंस होते हैं उनकी बेटर केयर हो जाती है। एक टर्म होती है एलो पेरेंटिंग, इसका मतलब होता है मदर को छोड़ के जब कोई उसके रिलेटिव्स या दूसरे स्पीशीज़ के मेंबर बच्चों की देखभाल करे उसको एलो पेरेंटिंग बोलते हैं। और इसमें एक आंट बिहेवियर होता है, इसमें जो रिलेटेड फीमेल होती है वो बच्चों की देखभाल करती है मदर की एब्सेंस में। सोशल एनिमल्स के सोशल ग्रुप में रहने के कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं। उनमें फूड और नेस्ट साइट का कंपटीशन इंक्रीज़ हो जाता है, मेटिंग का कंपटीशन इंक्रीज़ हो जाता है और जब कोई डिसीज़ किसी एक मेंबर को होता है तो वो ईजिली बहुत जल्दी से दूसरे मेंबर्स में स्प्रेड हो जाता है। नेक्स्ट, प्राइमेट्स में सोशल ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं। प्राइमेट्स में 7 टाइप्स के सोशल ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलते हैं। प्राइमेट्स में सोशल ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं। फर्स्ट होता है सॉलिटरी प्राइमेट सिस्टम। इसमें जो अडल्ट मेल होता है वो अकेला रहता है, बस मेटिंग के टाइम वो फीमेल के साथ आता है। और यहाँ पे जो अडल्ट मेल की टेरिटरी है वो एक या दो से ज़्यादा अडल्ट फीमेल की टेरिटरी से ओवरलैप होती है और यहाँ पे जो बच्चे होते हैं वो मदर के साथ रहते हैं जब तक कि वो सेक्सुअली मैच्योर ना हो जाए। इसका एग्जाम्पल है ऑरेंगटन्स, लोरेसस, कुछ स्पीशीज़ लेमूर की टार्सिस और गैलेगोस। अडल्ट मेल होता है वो अकेले रहता है और अडल्ट मेल की जो टेरिटरी होती है वो ओवरलैप होती है एक से ज़्यादा अडल्ट फीमेल की टेरिटरी। जैसे ये दिख रही है क्या है अडल्ट फीमेल की टेरिटरी, इसमें सारी क्या है ये फीमेल्स हैं और उनके क्या है यंग वंस हैं और यंग वंस मदर के साथ जब तक रहते हैं जब तक वो सेक्सुअली मैच्योर ना हो जाए। और यहाँ पे ये जो अडल्ट मेल है वो सिर्फ मेटिंग के टाइम फीमेल के साथ रहता है। और इनके एग्जाम्पल देखते हैं। ट्री प्राइमेट के एग्जाम्पल हैं ऑरेंगटन्स, लॉरिस, गैलेको, पोटो और जो नॉक्टर्नल लेमूर्स होते हैं वो क्या रहते हैं सॉलिटरी होते हैं। सेकेंड पेयर बॉन्डेड सिस्टम होता है। इसमें एक फीमेल होता है और एक मेल होती है और उनके ऑफस्प्रिंग होते हैं और ऑफस्प्रिंग सिर्फ इमैच्योर ऑफस्प्रिंग ही होते हैं, मैच्योर ऑफस्प्रिंग होते ही वो अपने मदर को छोड़ के चले जाते हैं। और इनमें मोनोगैमस मेटिंग सिस्टम होती है। इसमें पेयर्स मिलते हैं और वो किसी किसी मंकी में तो वो लाइफ टाइम होते हैं पेयर, और यहाँ पे मोनोगैमी होने की वजह से पेरेंटल केयर भी होता है। मोनोगैमी का एग्जाम्पल है गिबन। गिबन में मोनोगैमी देखी जाती है और गिबन में जो पेयर होता है वो मोस्टली लाइफ टाइम के लिए होता है। नाइट मंकी में भी मोनोगैमी देखी जाती है, कुछ टीटी मंकी में, आउल मंकी में और टेमरिन्स में भी मोनोगैमी देखी जाती है। One female multi male group होता है। इसमें एक फीमेल होती है और दो या दो से ज़्यादा मेल होते हैं और इसमें पॉलीएंड्री होती है। इसमें एलो पेरेंटिंग भी देखी जाती है। पॉलीएंड्री टेमरिन्स एंड मार्मोसेट्स में देखने को मिलती है। Next one male multi female group होता है। इसको हरेम भी बोलते हैं। हरेम किसको बोलते हैं? जिस ग्रुप में एक मेल होता है और बहुत सारे फीमेल होती हैं उसको हरेम बोलते हैं। और यहाँ पे जो सिंगल मेल होता है उसको रेजिडेंट मेल बोलते हैं या फिर ओवरलोड मेल बोलते हैं। और ये सिंगल मेल पूरे ग्रुप की फीमेल को क्या करता है, डिफेंड करता है। और ये जो रेजिडेंट मेल होता है उसको जनरली चैलेंजेस सफ़र करने पड़ते हैं, क्योंकि जो एक्स्ट्रा ग्रुप के मेल होते हैं वो इसको अनसीट करने की, इसकी जगह लेने की कोशिश करते हैं। और जब कोई नया रेजिडेंट मेल इस मेल को टेक ओवर करता है तो उसकी वजह से इन्फेंटिसाइड होता है। वो ये जो बच्चे होते हैं उनको मार देता है ताकि उनकी मदर के साथ मेटिंग कर सकें। तो one male multi female group में इन्फेंटिसाइड देखने को मिलता है और यहाँ पे जो सिंगल मेल होता है उसको रेजिडेंट मेल या ओवरलोड मेल कहते हैं और ये सारी फीमेल को ये प्रोटेक्ट करता है, डिफेंड करता है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं। ये लो लैंड गोरिल्लास में देखने को मिलती है, हॉलर मंकीज़ में देखने को मिलती है, हनुमान लैंगूर्स में देखने को मिलती है और हमाद्रास बबून्स में देखने को मिलती है। नेक्स्ट होता है multi male multi female social system. इसमें बहुत सारे मेंबर मिलकर एक लार्ज ग्रुप का फॉर्मेशन करते हैं और यहाँ पे मल्टीपल पार्टनर के साथ मीटिंग होती है। इसके एग्जाम्पल देखते हैं macaque, baboon, vervet monkey, squirrel monkey, ring tail जो लेमूर होते हैं उनमें भी ये देखी जाती है, रीसस मंकी और कुछ गोरिल्ला में भी multi male multi female social system देखा जाता है।
फीजन फ्यूजन सोसाइटीज़ होती हैं, इनको डिफ्यूज़ सोसाइटीज़ भी बोलते हैं। इनके ग्रुप में फ्लूइडिटी देखी जाती है। इनका ग्रुप छोटे छोटे ग्रुप्स में डिवाइड हो जाता है फोरेजिंग के लिए। जहाँ पे खाना ज़्यादा होता है वहाँ पे छोटे छोटे ग्रुप में सारे मेंबर्स डिवाइड हो जाते हैं फोरेजिंग के लिए और रात में सब एक साथ सोते हैं। तो यहाँ पे क्या होते हैं, फीजन और फ्यूजन होता है। कुछ मेंबर ग्रुप से जाते हैं, कुछ ग्रुप में आते हैं। तो यहाँ पे फीजन फ्यूजन होने की वजह से इसको फीजन फ्यूजन सोसाइटीज़ बोला गया है। और ये लेस कोहेसिव होती है। इसके एग्जाम्पल देखें तो ये चिंपांजीज में देखा जाता है, स्पाइडर मंकीज़ में देखा जाता है और कुछ बोनोबोस के ग्रुप में देखा जाता है।